नमस्कार किसान भाइयों, मैं पुष्पेंद्र कुशवाहा कृषिफाई में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आज हम आपको टिंडे की फसल की कुछ संक्षिप्त जानकारी देंगे। तो बता दें किसान भाइयों, आपको tinde ki kheti उत्तरी भारत में की जाती है। टिंडे को गर्मी और वर्षा दोनों ऋतु में होता उगाया जाता है। वहीं भूमि की बात करें, वैसे तो टिंडे सभी प्रकार की भूमि में उगाया जा सकता है, पर लेकिन बलुई दोमट या दोमट मिट्टी इसके लिए उपयुक्त मानी जाती है। वहीं खेत की तैयारी की बात करें, तीन से चार जुताइयाँ करके खेत को समतल कर लेना चाहिए, जिससे कि पानी की अधिक आवश्यकता नहीं पड़ती। वहीं किसान भाई इसकी उन्नतशील प्रजातियों की बात करें तो इसकी उन्नतशील प्रजातियाँ हैं Arka tinda, tinda S forty eight, Hisar selection एक, बीकानेरी ग्रीन मुख्य प्रजातियाँ हैं। वहीं बुवाई के समय की बात करें, यह जायद तथा खरीफ दोनों ऋतुओं में उगाया जा सकता है। जायद ऋतु में इसकी बुवाई हम फरवरी से लेकर अप्रैल तक कर सकते हैं और वहीं खरीफ ऋतु में इसकी बुवाई जून जुलाई में करनी चाहिए। वहीं बीज की मात्रा की बात करें, एक हेक्टेयर खेत में लगभग चार से छः किलोग्राम बीज पर्याप्त रहता है। वहीं किसान भाइयों, बुवाई की बात करें तो हम आ, खेत तैयार करके डेढ़ से दो मीटर की दूरी पे तीस से चालीस सेंटीमीटर चौड़ी और पंद्रह से बीस सेंटीमीटर गहरी नाली बना लेनी चाहिए और नाली के दोनों तरफ तीस से पैंतालीस सेंटीमीटर की दूरी पे दो इंच की गहराई पे इस दो सेंटीमीटर की गहराई पे इसके बीज की बुवाई करनी चाहिए। और आप किसान भाइयों इसे मिश्रित फसल के रूप में भी उगा सकते हैं, जैसे कपास, मक्का, भिंडी के साथ इसकी खेती कर सकते हैं। वहीं हम खाद की बात करें तो गोबर की खाद उपलब्ध हो तो गोबर की खाद डाल के उसको उसके बाद लगभग अस्सी से सौ किलोग्राम नाइट्रोजन तथा चालीस किलोग्राम फास्फोरस, चालीस किलोग्राम पोटाश की आवश्यकता होती है। वहीं किसान भाइयों सिंचाई की बात करें तो ग्रीष्मकालीन ये जायद की ऋतु में लगभग चार से सात दिन बाद सिंचाई करनी चाहिए और वर्षा ऋतु में आवश्यकता पड़ने पर सिंचाई करनी चाहिए। वहीं किसान भाइयों बुवाई के लगभग पैंतालीस से पचास दिन बाद टिंडे की फसल तैयार हो जाती है। वहीं तुड़ाई की बात करें तो फल इसके कच्ची अवस्था में परिपक्व होने से पहले ही तोड़ लेने चाहिए, नहीं तो उनकी गुणवत्ता में ह्रास होता है। इसकी पैदावार की बात करें, डेढ़ सौ से दो सौ कुंटल प्रति हेक्टेयर इसकी उपज होती है। वहीं भंडारण की बात करें किसान भाइयों तो आप इसको दो से तीन दिन तक कमरे के तापमान पर टोकरियों में रख सकते हैं, पर बस समय समय पर पानी का छिड़काव करते रहना चाहिए। धन्यवाद किसान भाइयों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें।